तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने अपने YouTube channel uppcl crackers के अंदर। तो यहाँ पे पूछा what is the full form of E L C B. तो ई एल सी बी की फुल फॉर्म क्या होती है? Earth leakage, earth leakage, earth leakage circuit breaker होती है, ठीक है। ई एल सी बी की फुल फॉर्म क्या होती है? अर्थ लीकेज केज सी बी होता है, ठीक है। अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होता है, ठीक है। तो ई एल सी बी को क्या बोलते हैं? Earth, earth leakage circuit breaker. तो ऑप्शन क्या आएगा? डी, ठीक है। तो estimation एंड costing के mcqs हैं ये, ठीक है। Estimation एंड costing के तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको करके जाना है। Estimation एंड costing बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट है what is the full form of D O. D O की फुल फॉर्म क्या होती है? ड्रॉप आउट होती है, ठीक है। ये नया क्वेश्चन है, न्यू लिख भी देता हूँ, रुक जाओ, न्यू mcq, ठीक है। तो क्या होता है डी ओ की फुल फॉर्म? ये होती है ड्रॉप आउट, ठीक है। नेक्स्ट होती है normally dash is used at the low voltage side of a transformer. Next होता है किटकैट, हम्म, किटकैट यूज होता है लो वोल्टेज साइड पे। नेक्स्ट होता है which device protects provide protection against earth leakage in house wiring. तो अर्थ लीकेज से देख लो, जहाँ पे भी अर्थ लीकेज होती है ना, याद रखना वहाँ पे ई एल सी बी यूज होता है, यानी earth leakage circuit breaker. E L C B use होता है वहाँ पे, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, ठीक है। तो फ्यूज़ रेटिंग किस में होती है? तो फ्यूज़ रेटिंग किसमें होती है? करंट में, ठीक है। फ्यूज़ की रेटिंग करंट के अंदर होती है, ठीक है। तो ऑप्शन आएगा सी, ठीक है। नेक्स्ट है what is the full form of M C B. M C B की फुल फॉर्म, ठीक है, एम सी बी की फुल फॉर्म होती है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, ठीक है, डी, ठीक है। फ्यूज़ की रेटिंग किस में होती है? फ्यूज़ रेटिंग पूछी गई है, फ्यूज़ रेटिंग, फ्यूज़ रेटिंग किस में होती है? करंट में, ठीक है, करंट में बी, ठीक है। क्या ऑप्शन आएगा? B. Application of E L C B, earth leakage circuit breaker की क्या एप्लीकेशन होती है? कि ये provide protection against excess of electric current, नहीं, provide protection against change in voltage, ये भी गलत है, ठीक है। Provide protection against leakage current, C option सही है, ठीक है।
नेक्स्ट है, अच्छा ये क्वेश्चन ना बहुत बारी गलत कर हो जाता है कभी कभी कि फ्यूज़ किस में प्लेस होता है, तो याद रखना फ्यूज़ जो होता है हमेशा वो कहाँ पे प्लेस होता है, फेज़ में, ठीक है। फ्यूज़ कहाँ पे प्लेस होता है, फेज़ में, ठीक है, ऑप्शन, ठीक है। आरसीसीबी की फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट, यूपीपीसीएल ऐसे फुल फॉर्म पूछ लेता है और आप कंफ्यूज हो जाते हो। आरसीसीबी पूछा है यहाँ पे, तो आरसीसीबी की फुल फॉर्म याद करना, रेजिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर होता है, बी ऑप्शन, ठीक है, याद रखना इसको। ये क्या होता है, RCCB, residual current, current को आई से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, सीबी, सीबी से सर्किट ब्रेकर, ठीक है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है तो आपको शॉर्ट फॉर्म भी पता होनी चाहिए, तो रेजिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर, ठीक है, याद रखना। Which term is eleven to E L C B, तो याद रखना ई एल सी बी से रिलेटेड कौन सी टर्म सही है, क्या पूछा हुआ है कि अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर जो है ये ई एल सी बी, इससे रिलेटेड कौन सी टर्म सही है, ठीक है। तो कौन सी टर्म सही होगी, ठीक है, कौन सी टर्म मैंने क्या बताया था, ई एल सी बी किससे प्रोटेक्ट करता है, रेजिडुअल करंट से, ये वाला सी ऑप्शन, ठीक है। तो अगर आपको mcq पसंद आता है अपने दोस्तों से भी शेयर करो। Which of the following is placed between main switch and output wire from energy meter. Main switch और आउटपुट वायर जो निकलती है एनर्जी मीटर, उसके बीच में क्या प्लेस होता है, तो सबको पता है क्या प्लेस होता है, फ्यूज़, ठीक है, मेन स्विच और आउटपुट वायर में, तो ऑप्शन क्या आएगा, C. Which of the following material is not use for fuses, कौन सा मटेरियल फ्यूज़ के लिए यूज़ नहीं होता, ठीक है। तो देखिए सिल्वर भी होता है, ठीक है, कॉपर भी होता है, एल्यूमिनियम भी होता है, कार्बन यूज़ नहीं होता, ठीक है। अब इसमें क्या पूछा था, जो नहीं होता, यानी तो हमने टिक किस पे लगाना, कार्बन, जो नहीं होता, नॉट पूछा गया है, ठीक है। प्रेजेंट टाइम में ऐसे नॉट वाले क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं, जो ये नॉट पूछा था, ठीक है, जेई एग्जाम्स में नॉट वाले आ रहे हैं, तो कार्बन आएगा यहाँ पे, ठीक है। फुल फॉर्म क्या होती है एच आर सी फ्यूज़ की, इजी क्वेश्चन है, हाई रप्चर कैपेसिटी, ठीक है, तो डी। नेक्स्ट है फ्यूज़ का क्या फंक्शन होता है भाई, सर्किट ब्रेकर का तो सबको पता है, फ्यूज़ का क्या होता है, फ्यूज़ का क्या होता है, करंट को लिमिट करना, ठीक है, तो ये होएगा सी ऑप्शन, ठीक है। और आप देखो ऑप्शन एलिमिनेटिंग मेथड भी यूज़ कर सकते हो। ऑप्शन एलिमिनेटिंग मेथड का क्या मतलब होता है, आप देखो फ्यूज़ वर्ड कहाँ पे यूज़ होता है, करंट को लिमिट करने के लिए, ठीक है। तो देखो पावर लिमिटिंग हो नहीं सकता, ठीक है, वोल्टेज लिमिट हो नहीं सकता, पावर फैक्टर करेक्शन हो नहीं सकता, क्यों, ये तो कैपेसिटर करता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या बचा, करंट लिमिटिंग, तो इसको बोलते हैं ऑप्शन एलिमिनेटिंग मेथड, ऐसे भी आप कर सकते हो, ठीक है। अबे चल जा।
<clears throat> एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, इस क्वेश्चन में बच्चे क्या करते हैं, गलती कर देते हैं एक, ठीक है। क्या क्वेश्चन कर देते हैं कि एच आर सी फ्यूज़ किस लिए प्रोवाइड होता है, तो हमेशा याद रखना एच आर सी फ्यूज़ सबसे बेस्ट प्रोटेक्शन, बेस्ट पूछा है यहाँ पे, तो बेस्ट प्रोटेक्शन किससे देता है, शॉर्ट सर्किट से। याद रखना एच आर सी फ्यूज़ किस लिए यूज़ होता है, शॉर्ट सर्किट, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। रेटिंग ऑफ फ्यूज़ किस में एक्सप्रेस्ड होती है, ठीक है, रेटिंग ऑफ फ्यूज़, ठीक है, estimation एंड costing का सबसे मेन क्वेश्चन है एम्पियर्स में, सी। ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आप गलत कर देते हो और यहीं से एग्जामिनर आपका फ़ायदा उठाता है uppcl में, ठीक है। तो आपने ऐसे क्वेश्चन करके जाने हैं, ठीक है। हाँ, एक ये क्वेश्चन जहाँ पे सबसे ज़्यादा गलती होती है, ये question most of the JEE exams में गलत करके आते हैं बच्चे, लिख देता हूँ, मोस्ट में गलत करके आते हैं, गलत करके आते हैं, याद रखना। ऐसे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन बहुत पूछा जाते हैं कि फ्यूज़ का क्या होना चाहिए, ठीक है। फ्यूज़ का लो मेल्टिंग पॉइंट और हाई स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होना चाहिए, ठीक है। कहाँ पे लिखा हुआ है लो मेल्टिंग पॉइंट, कहाँ पे लिखा हुआ है, ये रहा डी ऑप्शन, ये आएगा सही, ठीक है। ये तो हो गया। नेक्स्ट चल भाई, एक और इम्पोर्टेंट, पिछला क्वेश्चन था एमसीबी क्या है, ठीक है। एक होता है एमसीबी और एक होता है एमसीसीबी। देख लो मैंने हर चीज़ ले ली साथ में। अगर uppcl में एमसीसीबी की फुल फॉर्म पूछ लेता है ना, तो एमसीसीबी होता है मोल्ड केस सर्किट ब्रेकर, ठीक है। एमसीसीबी होता है मोल्ड केस, ठीक है। तो क्या होता है ए, ठीक है। नेक्स्ट होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर किस पे काम करता है? Earth leakage circuit breaker residual current पे काम करता है, ठीक है। तो ये आ गया, ठीक है। नेक्स्ट होता है, हाँ अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार गलत होता है, फ्यूजिंग फैक्टर क्या डिफाइन करता है, ठीक है। फ्यूजिंग फैक्टर क्या बताता है, ये रहा फ्यूजिंग फैक्टर। फ्यूजिंग फैक्टर क्या बताता है, minimum fusing current divided by current rating, ठीक है। क्या होता है इसको याद रखना, मिनिमम फ्यूजिंग, यार इधर लिखता हूँ इसको सही से ताकि आपको याद रहे, मिनिमम फ्यूजिंग करंट आई से लिख दिया, डिवाइडेड बाय करंट रेटिंग होता है फ्यूजिंग फैक्टर, ठीक है। ठीक है, क्या आ गया ये ऑप्शन, क्या आएगा सी। और याद रखना एक क्वेश्चन इससे और भी बनता है कि ये ग्रेटर देन वन होता है, लेस देन वन, तो याद रखना ग्रेटर देन वन होता है, ठीक है। Fusing, fusing factor greater than कितने से होता है, वन से, ठीक है। देख लो साथ साथ में आपके बाकी क्वेश्चनों के डाउट भी क्लियर करा देता हूँ। Which fuse has better performance over time, किस फ्यूज़ की सबसे बेटर परफॉर्मेंस होती है? हाँ जी भाई बताओ।
बताइए। किसकी होती है? कार्ट्रिज फ्यूज की, ठीक है। ELCB is use to protect the circuit from, ELCB किससे प्रोटेक्ट करता है? लीकेज करंट से, ठीक है, सी, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारा, ये रहा, हाँ ये था। Which among the following protects us from electric shock? तो इलेक्ट्रिक शॉक से कौन प्रोटेक्ट करेगा इसमें से? सर्किट ब्रेकर शॉक से बचाता है, गलत है। मिनिएचर सर्किट ब्रेकर नहीं बचाता, ई एल सी बी बचाता है शॉक से, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन गलत नहीं करने। आंसर क्या आएगा? ई एल सी बी। पूछा क्या था? शॉक से कौन बचाता है? झटके से, करंट के झटका पूछा हुआ है यहाँ पे, करंट का झटका, ये देखो इलेक्ट्रिकल शॉक, ठीक है। What is M C C B? M C C B क्या होता है? पहले भी बताया था मैंने, लेकिन फिर दोबारा डाला हुआ है ताकि आप भूले ना। मोल्ड के सर्किट ब्रेकर सी, ठीक है। अबे यार चल जा भाई, ये आ गया क्वेश्चन, इस पे लिख दो मोस्ट इम्पॉर्टेंट। अब ये क्वेश्चन पूछ क्या रहा है और ये न्यू क्वेश्चन है। लीकेज करंट जो होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर का हाउस वायरिंग में, वो कितना तक होना चाहिए? तो भाई याद रखना तीस मिली एम्पियर, ठीक है। कॉपी में नोट कर लेना इस mcq को, तीस मिली एम्पियर तक का, ठीक है, थर्टी मिली एम्पियर, या खाली स्थान पे भी लिख देता हूँ तीस मिली एम्पियर, ठीक है। अरे चल यार आगे, अब ये भी न्यू, अरे चल जा यार, चल गया चल गया, new MCQ। Automatic switching off function is accomplished by a dash in MCB. तो एमसीबी में ऑटोमेटिक स्विचिंग ऑफ कौन करती है? बाई मेटालिक स्ट्रिप करती है। आंसर क्या आएगा? सी, ठीक है। ये पढ़ाऊंगा मैं एमसीबी आपको, एमसीबी पढ़ाऊंगा मैं किसमें? Estimation एंड costing में, ठीक है। जब पावर सिस्टम ख़त्म हो जाएगा बताता हूँ, पावर सिस्टम जब हम ख़त्म कर लेंगे और मशीन ख़त्म कर लेंगे, ठीक है, और इलेक्ट्रॉनिक्स ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। अभी इलेक्ट्रॉनिक्स और मशीन पे भी आने हैं लेक्चर, ठीक है, लगातार धुआंधार करा दूंगा, ठीक है, इसी महीने, ठीक है। फिर हम स्टार्ट करेंगे estimation एंड costing, ठीक है, तो तब मैं कराऊंगा। अभी आप mcq याद कर लीजिए, बाद में मैं पढ़ा भी दूंगा सारा।
मेरे चैनल पे भरोसा रखो, सारे चैनलों को एक तरफ कर दो, ठीक है। Which of the following is use for short circuit protection of electric circuit? तो शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन के लिए कौन यूज होता है? फ्यूज यूज होता है शॉर्ट सर्किट के लिए, ठीक है, ठीक है। शॉर्ट सर्किट से कौन बचाता है? फ्यूज, ठीक है। अब इसको ऑप्शन एलिमिनेटिंग मेथड से भी कर सकते थे। देखे शॉर्ट सर्किट से रेजिस्टेंस बचा नहीं सकती, ओवरलोड रिले किससे प्रोटेक्ट करती है? ओवरलोड से, ठीक है। ओवरलोड रिले का लिख देता हूँ, ओवरलोड रिले किससे प्रोटेक्ट करती है? ओवरलोड करंट से, ठीक है। तो ये तो पहले दोनों तो गलत हो गए, ठीक है। कॉन्ट्रैक्टर का कोई रोल नहीं होता, बचा क्या? फ्यूज़, ठीक है। तो ऐसे भी कर सकते हैं। हाँ जी, which of the following is at least least expensive protection for a low voltage system? तो लो वोल्टेज सिस्टम के लिए लीस्ट एक्सपेंसिव प्रोटेक्शन कौन सा होता है? तो लो वोल्टेज सिस्टम के लिए सबसे सस्ता हमारे पास पड़ता है fuse A. Kit Kat fuse किससे बना होता है? पोर्सलेन से, ठीक है। ये बारीकियां भी पूछ लेते हैं। किट कैट फ्यूज़ बनता है पोर्सलेन से, तो ऑप्शन आएगा डी, ठीक है। कोर्स एक्सेस करंट से कौन प्रोटेक्ट करता है? ठीक है। अरे यार भाग भाई, ये क्या हो गया? Which electrical device protect from coarse excess current? तो कोर्स एक्सेस करंट से रिवायरेबल फ्यूज प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, याद रखना ये, ठीक है। In household wiring and small unit the following should be used for measure. तो हाउस होल्ड वायरिंग में कौन यूज होता है? एमसीबी, ठीक है, ठीक है। तो ये हो गया। और एक क्वेश्चन और रह गया यहाँ पे, ये वाला, ठीक है। जो पिछला एक यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी हुई है, the material use for fuse wire should have. देखो एक तो ये वाले क्वेश्चन में ना थोड़ा सा घुमा दिया, इसमें क्या पूछा, low melting point high conductivity, high melting point low conductivity, high malleable corrosive, high resistance low melting point. तो देखो यहाँ पे क्या आएगा कि लो मेल्टिंग पॉइंट होनी चाहिए, ठीक है। फ्यूज़ की क्या होनी चाहिए? लो मेल्टिंग पॉइंट होनी चाहिए, ठीक है, और हाई कंडक्टिविटी, ठीक है, low melting point and high conductivity, ठीक है। तो ये रहा, ठीक है। और ये रहा भाई, ये तो रिपीट क्वेश्चन आ गया। किट कैट फ्यूज़ किससे बना होता है, ये ध्यान रखना, किट कैट फ्यूज़ बना होता है हमारा पोर्सिलेन से, ठीक है। तो भाई आज के लिए इतना ही।